अभय और त्रिशा कार से जा रहे होते हैं, तभी त्रिशा अजीब सा फेस करती हुई अभय के तरफ देखती है। अभय त्रिशा को ऐसे खुद के तरफ देखते हुए उससे पूछता है, क्या हुआ, कोई प्रॉब्लम है? त्रिशा न में सिर हिलाते हुए कहती है, नहीं। पर त्रिशा का चेहरा अभी भी फीका फीका लग रहा होता है। त्रिशा अपने पेट पर हाथ फेरते हुए अजीब सा शकल बनाती है। अभय हल्के से आंख घुमाकर त्रिशा को ऐसे करते हुए देख लेता है और उससे पूछता है, लगता है तुम्हारे पेट में दर्द है। त्रिशा न में सिर हिलाते हुए फिर से कहती है, नहीं ऐसी कोई बात नहीं है। अभय को कुछ समझ नहीं आ रहा होता है और त्रिशा खुलकर उसे बता भी नहीं रही होती है। तभी अभय उससे पूछता है, देखो जब तक तुम बताओगी नहीं मुझे पता कैसे चलेगा कि आखिर प्रॉब्लम क्या है। जो है खुलकर साफ साफ बताओ यार, अब हम दोनों फ्रेंड्स हैं और इतना तो मुझे भी जानने का हक है ना। त्रिशा हिचकिचाते हुए कहती है, ओ ओ मुझे बहुत जोर की भूख लगी है और भूख से मेरा पेट भी दर्द कर रहा है। अभय त्रिशा की बात सुनते ही मुस्कुराते हुए कहता है, क्या? और यही बोलने के लिए तुम इतना सोच रही थी? ओके चलो आगे कोई रेस्टोरेंट होगा तो वहीं खा रुकेंगे। कुछ दूर तक जाने के बाद एक सुनसान जगह पर एक ठेला वाला रुका हुआ होता है। अभय उसी ठेले के पास अपनी कार रोकते हुए त्रिशा से कहता है, हमें फिलहाल यही रुककर खा लेना चाहिए क्योंकि आगे रेस्टोरेंट खुला भी होगा या नहीं कुछ कह नहीं सकते। त्रिशा बिना कुछ बोले ही कार से बाहर उतर कर आती है। अभय उस ठेले वाले से कहता है, दो जगह खाने के। अभय जैसे ही ये कहता है, ठेले वाला अभय को घूरने लगता है। उसे ऐसे घूरते देख अभय उससे पूछता है, क्या हुआ? तभी त्रिशा वहां आती है तो ठेले वाला कहता है, रात भी बहुत हो चुकी है और मेरे पास अब कुछ भी नहीं बचा है। इतना सुनते ही अभय त्रिशा के तरफ देखने लगता है। त्रिशा का चेहरा भूख से बिल्कुल बेरंग हो चुका होता है। अभय ठेले वाला से कहता है, देखिए ना थोड़ा सा भी अगर कुछ हो तो। ठेले वाला खाना चेक करता है तो पाव भाजी बची हुई थी। वो एक प्लेट में निकालकर अभय को देते हुए कहता है, ये लो बेटा, बस यही आखिरी बची हुई थी। अभय वो प्लेट उनके हाथ से लेते हुए उन्हें thanks कहता है और त्रिशा के ले जाकर देते हुए कहता है, उफ, ये बस आखिरी प्लेट बची हुई थी, शायद इसे भी तुम्हारा ही इंतजार था। अब लो और जल्दी से अपने पेट में दौड़ रहे चूहों को खिला दो वरना तुम्हारी हालत और भी बुरा कर देंगे। त्रिशा हल्की सी स्माइल करते हुए अभय के हाथ से वो प्लेट ले लेती है और खाना शुरू करती है। अभय उसे खाते हुए देख रहा होता है, पर त्रिशा खाने में इतना खो जाती है कि उसे ये पता ही नहीं चलता कौन उसे देख रहा है।
जब सब खाकर ख़त्म कर देती है फिर उसकी नज़र अभय पर पड़ती है जो उसे कहते हुए बस घूरे जा रहा होता है। त्रिशा अभय को देखने के बाद अपने प्लेट में देखती है और फिर मासूम सा मुंह बनाते हुए अभय से कहती है, ओ सॉरी, मुझे इतनी ज़ोर की भूख लगी थी कि मैं सब अकेली ही खा गई, सॉरी। अभय हंसते हुए कहता है, अरे कोई बात नहीं, और खाने का मन है क्या? त्रिशा झट से कहती है, अरे नहीं नहीं, बस हो गया। अभय उस ठेले वाले के पास जाता है और उसे दो हज़ार का नोट देते हुए कहता है, ये लीजिए। वो आदमी दो हज़ार का नोट देखकर कहता है, अरे साहब, हमारे पास इतने बड़े नोट का छुट्टा नहीं है, आपके बस पचास रुपये हुए। अभय उस आदमी को दो हज़ार का नोट देते हुए कहता है, कोई बात नहीं, आप ये पूरे रुपए रख लीजिए। वो आदमी चौंकते हुए कहता है, क्या साहब क्यों मजाक कर रहे हो, आप मुझे बस मेरे पचास रुपये ही दे दीजिए। उस आदमी के इतना कहते ही अभय अपने पॉकेट से पर्स निकलकर इस आदमी को दिखाते हुए कहता है, ये देखिए मेरे पास चेंज नहीं है, आप बस ये रुपए रखिए और मुझे छुट्टा देने की भी कोई ज़रूरत नहीं है, आप ये पूरे अपने पास रखिए। आखिरकार आपने इतनी रात को हमें खाना जो खिलाया है तो बस इसीलिए मेरे तरफ से ये रख लीजिए। अभय दो हज़ार का नोट उस आदमी को देकर वहां से चला जाता है। त्रिशा कार के पास खड़ी होकर ये सब देख रही होती है। अभय कार का डोर ओपन करता है और त्रिशा को बैठने के लिए कहता है। त्रिशा अभय को बड़े ही गौर से देखती है। अभय उसे यूं खुद के तरफ देखते हुए देखकर उससे पूछता है, क्या हुआ, मेरे फेस पर कुछ लगा है क्या? त्रिशा अभय की बातों का जवाब देती है, नहीं नहीं, बस ऐसे ही देख रही थी क्योंकि सुना है बड़े बड़े जो सेलिब्रिटी होते हैं उनके अंदर ईगो और एटीट्यूड कुछ ज़्यादा ही होता है, पर तुमसे मिलने के बाद मुझे ऐसा कुछ होता होगा लगता नहीं है। अभय त्रिशा से पूछता है, वैसे अब तो तुम भी एक सेलिब्रिटी बनने वाली हो, फिर तो तुम्हारे अंदर भी ये सब आ जाएगा। अभय के इतना कहते ही त्रिशा न में सिर हिलाते हुए कहता से कहती है, नहीं नहीं, मैं जैसे ही बिल्कुल वैसे ही रहूंगी, बस थोड़ा डर सा लगा रहता है, लड़की जो हूँ। पर एक दिन मैं अपने मन की करूंगी और अपने हमसफ़र के साथ बेफिक्र होकर आसमां में उड़ूंगी। अभय हल्की सी मुस्कुराहट के साथ बोलता है, अगर तुम चाहो तो वो हमसफ़र मैं बनने के लिए तैयार हूँ। अभय जैसे ही ये बोलता है त्रिशा चौंक कर अभय को देखने लगती है। अभय त्रिशा को ऐसे देखकर कुछ देर तक चुप रहता है और फिर जब त्रिशा कुछ नहीं बोलती है, अभय हंसते हुए कहता है, अरे मैं मजाक कर रहा हूँ। त्रिशा अभय से कहती है, it's okay. तभी अभय कार का डोर खोलते हुए कहता है, तो अब चले। त्रिशा आकार कार में बैठ जाती है। अभय कार स्टार्ट करके जाने लगता है।